असलाम वालेकुम फ्रेंट दुआ करता हूँ कि आप लोग खेरियत सुहेंगे मैं हूँ अदनान खान वेलकम टू माई चैनल स्मार्ट मुवीज वाक आज का टॉपिक हमारे चैनल के कंटेंट से थोड़ा हटकर है लेकिन बहुत ही ज़्यादा एहम और इंपॉर्टेंट है पिछले कुछ चार-पांच दिन से बहुत ही ज़्यादा फसाद और कंट्रोवर्सरी हो रही है मस्जिद अल-अक्सा और इस्राइल के बीच में फ्रेंट्स मेरा मकसद सिर्फ इस वीडियो को बनाने का ये है कि लोगों को पता चल जाए कि मस्जिद अल-अक्सा क्या है और यहूदी कौन थे अक्शली में हमारे मुसलमान भाईयों को भी बहुत सो को नहीं पता है कि मस्जिद अल-अक्सा क्या एहमिएत रखती है मुसलमानों के नी ए तो आईए सबसे पहले जालनेते हैं मस्जिद अल-अक्सा के बारे में ये दुनिया भर के मुसल्मानों के निये इतनी जादा एहमियत और इंपोर्टेंस क्यों रखती है अल-अक्सा मौस ये जरुसलम के पुराने शहर में है और इसे इसलाम के सबसे तीन एहम लोकेशन में से माना जाता है जैसे के मक्का, मदिना और जरुसलम यहां सिर्फ फिलिस्टीन से नहीं बलके दुनिया भर के देशों से मुसलमान लोग आते हैं और इबादत करते हैं सबसे इंपोर्टन बात मस्जिद अल-अक्सा के बारे में ये है कि इसे मुसलमानों का किबला अवल भी कहा जाता है जैसा कि आप सभी लोगों को मालूम है कि दुनिया भर के सभी मुसलमान काबे की तरफ रुख करकर नमाज अदा किया करते हैं लेकिन क्या आपको मालूम है कि काबे से पहले दुनिया भर के सभी मुसलमान मस्जिद अक्सा की तरफ रुख करकर नमाज अदा किया करते थे। यही वज़ा है कि मस्जिद अक्सा मुसलमानों की निये इतनी जादा इंपोर्टेंस रखती है। तो अब जान लेते हैं मस्जिद अक्सा के बाद च्यूज के बारे में जिन्होंने ये सारा फसाद खड़ा किया है। इस्राइली यानि ज्यूज इन्हें अर्वी में यहूदी कहा जाता है। एक समय था कि दुनिया भर के देशों से इन्हें मार कर भगाया जा रहा था। और उसके बाद ये फिलिस्तीन में आकर भज गए। अगर बाइबल की माने तो ये अबराहम के पोते जेकब के वंशत से हैं जिन्हें इसलाम और क्रिस्चन में फादर आफ प्रॉफिट कहा जाता था। इसलाम में अबराहम को इबराहीम अलिएसलाम और उनके पोते जैकब को याकूब अलिएसलाम कहा जाता है और यहूदी एक ऐसी कौम है जिसने हजारों साल अल्ला की नाफरमानी में गुजारे हैं हजرت याकूव अलिएस्टाम के दोर से बनी इसराइल नामी इस कौम का आगाज हुआ असल में इन्हें जब दुनिया के हर देश और हर जगा से मार कर निकाला जा रहा था तो फिलस्तीन ने इन्हें बसने की जगा दी और धीरे धीरे फसास से और illegal तरीकों से इन्होंने फलेस्टीन पर कबजा करना शुरू कर दिया और हौले हौले जमीन को आगे बढ़ाते गए आज की तारीक में पूरे फलेस्टीन पर कबजा करके इसराइल बना दिया हाला के इसराइल कोई देश ही नहीं था अब बात कर लेते हैं में टॉपिक की कि मस्जिद अक्सा पर इन्होंने क्यों हमला किया जब इसराइली एड्मिस्टेशन से पूछा गया तो उन्होंने कहा यहाँ पर जितने लोग आते हैं सारे के सारे प्रोटेस्ट करने आते हैं ना कि नमाज पढ़ने तो इसलिए हमने अपने आप को बचाने की निये मस्जिद अक्सा पर अटेक किया ताकि वो जगा खाली हो जाए असल में देखा जाए तो सब को बताता कि वहाँ पर बंदू के किसके हाथ में थी और नमाज कौन पढ़ रहा था ऐसा नहीं है कि सड़्ली स्टार्ट हो गया हो ये अकसर अपनी फोर्शिस को मसजीद अक्सा पर भेजते रहते हैं और फसाद करते रहते है ज्रवसुल्भ में काफी ज़ादा बड़े बड़े अयरिया थे जिसमें पहले मसल्मानों का होल था लेकिन हौले हौले इल्लीगल तरीके और इल्लीगल स्टेटमेंट के जरिये सारे मुसल्मानों को वहां से निकाल दिया गया ऐसी ही एक जगा है जिसका नाम है शेक जर्रा ये इन दोनों काफी जाधा चर्चा और ट्रेंडिंग में है तो आईए जानते हैं शेक जर्रा और मस्जीद अकसा के अटेक से क्या तालोक है पहला क्लेश हुआ मस्जीद अक्सा और इस्राइली फोर्स के बीच दूसरा क्लेश हुआ शेख जर्रा और इस्राइली फोर्स के बीच जो के जुरुसलम ओल्ड सिटी से दो किलोमीटर के फासले पर है जो के पहला टोटली मुस्लिम डॉमिनेंट एरिया था लेकिन इलिगल स को लेकर वहां पर बहुत सारा बवाल हुआ क्योंकि वह उन चार मुस्लिम फैमिलीज को इलिगल तरीके से वहां से निकालना चाहते थे इस चीज पर जब मुस्लिम्स लोगों की तरफ से हंगामा हुआ तो इस डिसीजन को 10 मई तक डिले कर दिया गया और अब वहां पर कु मस्जीद अल-क्सा पर अटैक कर दिया जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने साफ मना कर दिया कि हमारा प्रॉपर्टी को लेकर कोई इशू नहीं है हम पर कोई पथर पहक रहा था तो हमने अपने बचाव पर हमला किया इस मस्जीद अक्सा के अटैक के अगेंस्ड में इस तरह के अटैक से क्योंकि यह हमारे किबलाय अवल पर अटैक है और हर रमजान को इस्राइली फोर्स इस तरह के हरकते करती रहती है और हम फिलस्टीन में अपने भाईयों और बेहनों को हर सरकम्स्टेंस में साथ देते रहेंगे और उसके बाद तयब इर्दगान ने य यही टाइम है जब सारी मुस्लिम कंट्रीज को एक हो जाना चाहिए और युनाइट हो जाना चाहिए तो यह था सारा मसला बेट्वीन मस्जिद अल-अक्सा और इस्राइली फोर्स के बीच में अगर आपको मीरी इंफोर्मेशन जरा भी पसंद आई तो कमेंट शेक्शन मे के नीचे लिखकर जरूर बताएं मैं हूँ अदनान खान आप देख रहे थे स्मार्ट मुवीज वाक चैनल मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक की ने कीप वाचिंग